हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम लोग हेलोजन होमोलोजस सीरीज पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं? होमोलोजस सीरीज, ठीक है। सजातीय श्रेणी, सजातीय श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखेंगे। सजातीय श्रेणी क्या होती है बच्चों? प्यारे बच्चों, सजातीय श्रेणी जो होती है वो ऐसा है कि मतलब एक ही जात के, एक ही मतलब ग्रुप के ऐसे मेंबर्स जिनकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम है लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी हल्की हल्की क्या है, डिफरेंट है। उनके बीच का डिफरेंस भी सेम है, उनके बीच का मास का डिफरेंस भी सेम है। तो ऐसे ग्रुप को बोला जाता है क्या भाई, होमोलोजस सीरीज। इसमें आपके तीन आते हैं, जैसे मान लो एल्केन, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, ठीक है जी। जैसे कि आपको इसका फॉर्मूला पता है C N H two N, C N H two N plus two, तो क्या बनता था C H four, C two H six, C three H eight, C four H ten, ठीक है। इसी तरह एल्कीन, इसका फॉर्मूला था C N H two N, तो यानी C two H four, C three H six, C four H eight, C five H ten, ठीक है। इसका था C N, C N H two N minus two, यानी C two H two, C three H four, C four H six, C five H eight, इस तरीके से, ठीक है। अब ध्यान से देखेंगे बच्चों, क्या देखेंगे कि हमने भाई यहां पर ये ग्रुप क्रिएट्स कर दिए, हमने ये सारे ये क्या कर दिए, ग्रुप क्रिएट कर दिए। अब जब ग्रुप क्रिएट कर दिए हैं तो आप ध्यान से देखिए, हैं ये तीनों अलग अलग ग्रुप के हैं, ये तीनों अलग अलग ग्रुप के, लेकिन प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं कि इसमें एक सी का डिफरेंस है और दो एच का डिफरेंस है, एक सी का डिफरेंस है, दो एच का डिफरेंस है, एक सी का डिफरेंस है, दो एच का डिफरेंस है। मतलब हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं एक सी और दो एच का डिफरेंस दिखाई दे रहा है। सेम इधर भी यही है, एक सी दो एच, एक सी दो एच, एक सी दो एच, यानी सी एच टू का डिफरेंस है इधर भी। फिर यहां भी ऐसा ही है, एक सी दो एच, एक सी दो एच, एक सी दो एच, मतलब सी एच टू का डिफरेंस है, ठीक है बच्चों। अच्छा अब सुनेंगे जरा, C H two, C H two, C H two का डिफरेंस है। अब हमें करना क्या है बच्चों, अगर गौर से देखेंगे तो हमें करना क्या है, ध्यान से देखिए, तो हमें करना यह है कि अब इनके बीच में मास का कितना डिफरेंस है, क्योंकि जब लगातार C H two, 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 C H two का डिफरेंस है तो इनका मास का भी डिफरेंस होगा। तो बच्चों सी एच टू का मास कितना होता है, मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, आणविक द्रव्यमान कितना होता है, तो सी का होता है बारह प्लस हाइड्रोजन का होता है एक और मल्टीप्लाई में टू, बारह प्लस में दो, फोर्टीन यू, तो कितना होता है बच्चों फोर्टीन यू। तो यानी जैसे जैसे मेंबर्स आगे बढ़ते चले जाएँगे वैसे वैसे एक सी और दो एच का डिफरेंस बढ़ता चला जाएगा और प्लस फोर्टीन यू मास का भी क्या होगा भाई, फोर्टीन यू मास का भी क्या होगा, आगे ग्रोथ होता चला जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है भाई? एक सी दो एच का इंक्रीज और प्लस कितने मास का इंक्रीज, फोर्टीन यू मास का इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और बच्चों इनकी केमिकल प्रॉपर्टी भी सेम होती है और फिजिकल प्रॉपर्टीज थोड़ी सी क्या होती हैं, डिफर होती हैं, ठीक है। तो फटाफट नोट करो इसे, फिर लिखवाता हूं मैं। वीडियो पॉज करो, लिखो इसे, फिर मैं आगे की कहानी शुरू करता हूं। चलिए नोट कर लिया होगा, लिखिए characteristics of homologous series, characteristics of homologous series लिखो। पहला, any two adjacent homologous, any two adjacent homologous, any two adjacent homologous series, any two adjacent homologous series differ by one carbon atom and two hydrogen atom, differ by one carbon atom and two hydrogen atom in their molecular formula, in their molecular formula, one carbon atom and two hydrogen atom in their molecular formula। ठीक है, हिंदी वाले, सजातीय श्रेणी के दो क्रमागत, सजातीय श्रेणी के दो क्रमागत सदस्य, सजातीय श्रेणी के दो क्रमागत सदस्य के बीच, सदस्यों के बीच एक carbon और दो हाइड्रोजन का अंतर होता है, एक carbon और दो हाइड्रोजन का अंतर होता है।
ठीक है, अगला, the difference in molecular mass, the difference in molecular mass of any two adjacent, of any two adjacent, of any two adjacent homologous is 14U, is 14U. Next, Hindi वाले लिखेंगे, दो क्रमागत, दो क्रमागत सजातीय श्रेणी सदस्यों के, दो क्रमागत सजातीय श्रेणी सदस्यों के, के बीच 14 यू का अंतर होता है, के बीच 14 यू का अंतर होता है। अगली लाइन में, अगली लाइन में लिखेंगे all the compounds of a homologous series, all the compounds of a homologous series show similar chemical properties, show similar chemical properties, show similar chemical properties. ठीक है, हिंदी वाले लिखेंगे सभी, ऐसा लिखो, सजातीय श्रेणी के सभी सदस्यों, सजातीय श्रेणी के सभी सदस्यों का रासायनिक गुणधर्म समान होता है, का रासायनिक गुणधर्म समान होता है। और नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे, नहीं नहीं इसी में लिख लो, similar chemical properties but different physical properties, but different physical properties. और हिंदी वाले लिख लेंगे, लेकिन भौतिक गुणधर्म अलग-अलग होते हैं, लेकिन भौतिक गुणधर्म अलग-अलग होते हैं। ठीक है, भौतिक गुणधर्म अलग-अलग होते हैं। चलो ठीक है भाई, लिखेंगे जरा अब फंक्शनल ग्रुप, आज ये सीखेंगे हम, क्या सीखेंगे? फंक्शनल ग्रुप। ये देख लो, लगाए हाथ, सब खत्म करें, है ना।
चलो देखो, अब है भाई फंक्शनल ग्रुप, हिंदी में बोलते हैं इसे क्रियात्मक समूह। डेफिनेशन लिखवाऊंगा, टेंशन मत लो। What is the functional group, क्रियात्मक समूह क्या होते हैं? तो आपसे अगर कोई पूछे कि फंक्शनल ग्रुप क्या है, क्रियात्मक समूह क्या है, तो आप क्या जवाब देंगे? आप कहेंगे कि भाई फंक्शनल ग्रुप वो ग्रुप है जो किसी हाइड्रोकार्बन ग्रुप के साथ जुड़कर उसके कैरेक्टर को ही चेंज कर देता है, उसके कैरेक्टर को ही क्या कर देता है, चेंज कर देता है, ठीक है, उसके कैरेक्टर को एनहेंस कर देता है, ठीक है भाई, कैरेक्टर को क्या कर देता है, एनहेंस कर देता है, ठीक। तो फंक्शनल ग्रुप वो होते हैं जो किसी हाइड्रोकार्बन के ग्रुप से जुड़कर उसके कैरेक्टर को पूरी तरीके से क्या कर दे, चेंज कर दे, उसे ही क्या कहा जाता है भाई, फंक्शनल ग्रुप कहा जाता है, या क्या कहा जाता है, क्रियात्मक समूह। आपको पांच तरीके के पढ़ने हैं। एक पढ़ना है हेलो एल्केन, हेलो एल्केन, एक पढ़ना है आपको अल्कोहल, अल्कोहल, ठीक है, एल्डिहाइड, फिर हेलो एल्केन हो गया, अल्कोहल हो गया, एल्डिहाइड हो गया, उसके बाद क्या है, कीटोन्स, ठीक है, उसके बाद है कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक अम्ल, ठीक है, हाँ भाई, तो आइए शुरू करते हैं, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, चलो पहले हेलो एल्केन से शुरू करते हैं। हेलो एल्केन, भाई यहां पे हेलो का मतलब है हेलोजन, और हेलोजन का दूसरा नाम होता है हेलाइड्स, ठीक है। और हेलोजन कौन कौन होते हैं बच्चों, जैसे फ्लोरीन, ठीक है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इस तरीके से। तो मतलब जब किसी एल्केन ग्रुप के साथ, जब किसी एल्केन ग्रुप के साथ फ्लोरीन, क्लोरीन का ब्रोमीन और आयोडीन जुड़ जाए तो उसी को हम कहते हैं हेलो एल्केन, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं हेलो एल्केन, ठीक है जी। तो चलिए शुरू करते हैं भाई, चलिए नाउ जैसे फॉर्मूला हेलो एल्केन का C N H two N plus one bond halogen, bond halogen, कोई भी हेलोजन आ सकता है, ठीक है। हेलोजन को भी हिंदी में हेलोजन ही बोलते हैं, हेलाइड्स को भी हिंदी में हेलाइड्स ही बोलते हैं। तो बच्चे ऐसा ना सोचें कि भाई हिंदी में नहीं लिख रहे सर। तो जैसे n is equal to one बच्चों हमने यहाँ पे पुट किया है, तो C one H two one जो टू और वन थ्री, हेलोजन कोई सा भी ले लो, मान लो आपने क्लोरीन ले लिया, तो ये है भाई। अब इसका नाम देना है, अब इसका क्या देना है हमें, नाम देना है, क्योंकि भाई अब कुछ बना है तो नाम तो होगा ही ना इसका, तो नाम देते हैं। तो देखो अगर बॉन्ड सी एल है तो लिखेंगे क्लोरो, बॉन्ड एफ है तो लिखेंगे फ्लोरो, बॉन्ड बी आर है तो लिखेंगे ब्रोमो, बॉन्ड आई है तो लिखेंगे आइडो, तो यहाँ पे लिखेंगे क्लोरो, हिंदी में भी क्लोरो। और ए, हाँ भाई कौन सा ग्रुप है, एल्केन ग्रुप है, सिंगल बॉन्ड है, अकेला Carbon है, अकेला Carbon है तो मिथ, और सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो क्या बन गया क्लोरोमीथेन, क्या बन गया क्लोरोमीथेन, ठीक है, ठीक। इसी तरीके से n बराबर टू पुट करो तो C two H two two जा फोर और एक फाइव, और अब की बार मान लो हमने ले लिया बी आर, हमने क्या ले लिया बी आर, तो क्या बन गया भाई ये, ये बन गया बी आर का बनेगा ब्रोमो और दो है तो एथेन, क्या बन जाएगा एथेन, ठीक है। इसी प्रकार से मान लीजिए हमने तीन पुट किया, ठीक है, C three H three two जा सिक्स और एक सेवन, बॉन्ड मान लो हमने ले लिया एफ, ठीक है, तो क्या नाम बनेगा फ्लोरो, तीन है तो प्रोपेन, तो बन जाएगा फ्लोरोप्रोपेन, क्या बन जाएगा फ्लोरोप्रोपेन, फ्लोरोप्रोपेन, ठीक है बच्चों। अब ये चीज बन गई फ्लोरोप्रोपेन। तो अब हम क्या करेंगे इसमें देख लीजिए, फ्लोरोप्रोपेन बन गया तीन Carbon का, ब्रोमोएथेन बन गया तीन, दो Carbon का, मतलब जो भी आएगा ना उसका नाम लिख दोगे आप बस, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर बनाने के लिए आ सकता है कभी कभी, तो कैसे बनाएंगे, C S three C H three एक दो तीन और ये सी एल ऐसे। अब इसका आ जाए तो कैसे बनाओगे भाई, आपको चार बॉन्ड पूरे करने हैं बस Carbon के, ठीक है। और ये दो सी है ना, सी टू है तो दो सी, पांच एच है, एक दो तीन चार पांच, और ये रहा बी आर, ठीक है। इसी तरह इसका भी करेंगे, सी थ्री एक दो तीन, सबके बॉन्ड, सात हाइड्रोजन है, एक दो तीन चार पांच छह सात, और साथ में क्या है एफ, इस तरीके से बॉन्ड स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये है आपका हेलो एल्केन, क्या है आपका हेलो एल्केन। चलिए अब आते हैं अल्कोहल पे, अल्कोहल, ठीक है जी, अल्कोहल, इसका जो सिंबल होता है वो होता है बॉन्ड OH। क्या होता है बॉन्ड OH, इसे हम बॉन्ड OH भी पढ़ सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं बॉन्ड O बॉन्ड H, ऐसे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कैसे भी पढ़ लो, एक साथ करके, बॉन्ड के साथ करके, जैसे भी, क्योंकि हमें Carbon को जैसे चार बॉन्ड देने होते हैं उसी तरह ऑक्सीजन को दो बॉन्ड देने होते हैं, और हाइड्रोजन को तो कितने देने होते हैं, एक ही देना होता है, ठीक है। कोई समस्या?
ठीक है, चलो अब देखो जरा ध्यान से देखो। अब इसका भी फॉर्मूला होता है अल्कोहल का, C N H two N plus one bond O H, ये है भाई फॉर्मूला। और नाम के पीछे लगेगा, ठीक है, सफिक्स जो होगा इसका, नाम के पीछे जो लगेगा वो लगेगा नोल। क्या लगेगा? नोल, यानी साउंड नोल की आनी चाहिए। वैसे ओल लगता है लेकिन साउंड आनी चाहिए नोल की, ठीक है। जैसे मान लो n is equal to हमने वन पुट किया तो C बनेगा वन, H बनेगा टू वन या टू और एक थ्री बॉन्ड ओ एच। अब देखो मैं आपको एक बात और बता दूं, ये आपको किस किस तरीके से देखा जा सकता है भाई। ऐसा भी लिखा हो सकता है सी एच थ्री ओ एच, ऐसे भी लिखा हो सकता है, और ये ऐसे भी लिखा हो सकता है सी तीन और एक चार एच ओ, ऐसे भी लिखा हो सकता है। भाई देखो इन दोनों को तो तुम पहचान लोगे बड़े प्यार से बच्चों, कैसे भाई? लास्ट में ओ एच है तो इसका मतलब अल्कोहल है, लास्ट में ओ एच है अल्कोहल है। लेकिन इसको कैसे पहचानोगे? तो इसके तरीका मैं आपको बताऊंगा, रटवाऊंगा नहीं, ठीक है। तो नाम एक दो है ना, अब जाए नाम देना भाई, तो इसको ही देख लो कितने सी है, एक सी है तो मैथ, ठीक है मैथ, और लास्ट में साउंड क्या आनी चाहिए? नोल, तो मैथेनॉल, क्या आना चाहिए? मैथेनॉल। पल्ले पड़ रही बात, ठीक है, मेथेनॉल, मेथेनॉल, ठीक है। इसी तरह आप टू पुट करो तो बनेगा C two H, C two H, two two जा फोर और एक फाइव, बॉन्ड ओ एच, ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, और सी टू पांच और एक छह ओ, ऐसे भी लिख सकते हो। नाम क्या पड़ेगा? नाम पड़ेगा दो carbon है एथ, ठीक है, और एथे के बाद क्या आएगा? नोल, तो क्या लिखा होगा? एथेनॉल। क्या लिखा होगा? एथेनॉल। कोई दिक्कत नहीं ना। इसी तरह तीन भी पुट कर सकते हो, एन बराबर तीन करो पुट, तो क्या बनेगा? सी थ्री एच थ्री टू जा सिक्स और एक सेवन बॉन्ड ओ एच, ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। सी थ्री एच सात और एक आठ ओ, ऐसे भी लिख सकते हो, तो ठीक है, ऐसे भी, ऐसे भी, ऐसे भी, तीन में से कोई से भी तरीके से आप लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा अब नाम देना है तो तीन carbon है तो प्रोपे और क्या प्रोपेनॉल, क्या बन जाएगा? प्रोपेनॉल, ठीक है जी। चलो अब इनका बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाने के लिए भी दे सकते हैं आपको, ठीक है। जैसे इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाने के लिए दे दिया, मान लो इसका दे दिया, इस वाले का कैसे बनाओगे? अरे सी एच थ्री है तो सी एच थ्री एक दो तीन, ये तो रहेगा ही, और साथ में ओ एच ऐसे, क्योंकि देखो ना सी के चार बॉन्ड करना जरूरी है, ओ के दो बॉन्ड करना जरूरी है। इस तरह इसके भी आ जाओ, इसमें भी आ जाओ। हाँ भाई कितने? सी टू एच फाइव यानी C two, C two H five, तो पांच एच पूरे करो, पांच एच पूरे करो, कर दिए पांच एच। अब क्या रह गया? ओ एच, तो ओ और ये एच, ठीक है, कोई दिक्कत? इसी तरह सी थ्री का एक दो तीन, भाई कितने हैं? सात है।
O H ऐसे, ठीक है। इसी तरह आप फोर पुट करेंगे, फाइव पुट करेंगे, सिक्स पुट करेंगे, सिक्स तक का आप करेंगे। जल्दी से नोट कर लो वीडियो पॉज करके, फटाफट जल्दी से नोट कर लो। फिर एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड ये सब करवाता हूं। चलिए बच्चों करें शुरू, आगे लिखेंगे। चलिए वीडियो पॉज करके आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब एल्डिहाइड पढ़ते हैं, ठीक है, एल्डिहाइड, ठीक है। चलिए शुरू होने जा रहा है एल्डिहाइड, ठीक है। Formula C N H two N plus one bond C H O. जैसे अल्कोहल की पहचान थी लास्ट में ओ एच, इसी तरह एल्डिहाइड की पहचान है सी एच ओ। लेकिन याद रखना ये जो सी एच ओ है ना, ये आपको ऐसे भी देखने को मिल सकता है, ऐसे भी देखने को मिल सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो इन दोनों में से किसी भी रूप में देखने को मिल सकता है, ठीक। डायरेक्ट सी एच ओ भी और direct C double bond O H, क्योंकि देखो सी को चार बॉन्ड की जरूरत है, ओ को दो बॉन्ड की जरूरत है और एच को एक बॉन्ड की जरूरत है, ठीक है। चलिए नाउ, हाँ जी, इसमें हम एन जीरो से पुट कर सकते हैं। कैसे? जीरो पुट करो भाई, जीरो पुट करोगे तो सी तो जीरो खत्म, यहां जीरो पुट करोगे टू भी खत्म, बचा वन, एक एच और सी एच ओ। ऐसे भी लिख सकते हो, एच सी एच ओ ऐसे भी लिख सकते हो, सी एच टू ओ ऐसे भी लिख सकते हो। इसकी पहचान करना मुश्किल है, लेकिन इनकी पहचान करना आसान है। तो क्या नाम क्या देंगे भाई? इसमें जो हम सफिक्स लेंगे वो लेंगे नल। क्या लेंगे? नल, ठीक है। चलिए, तो एक carbon है तो मेथे नल, ठीक है, मिथे नल।
ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से वन पुट करोगे तो बनेगा, हाँ जी वन पुट करोगे तो सी एच दो एकम दो और एक तीन, bond C H O, C H three C H O, फिर क्या है सी टू एक दो और एच कितना है तीन और एक चार ओ। तो नाम देंगे इसका, तो नाम क्या पड़ेगा, हाँ भाई दो carbon दिख रहे हैं ना, एक और दो, तो एथेनल, क्या है एथेनल, ठीक है। इसके बाद एन टू पुट करो तो सी टू, ठीक है सी टू, और ये कितना आ गया टू टू जा फोर और एक five bond C H O, C two H five C H O, या ऐसा भी लिख सकते हैं सी थ्री है ना एच सिक्स पांच और एक छह ओ। तो नाम क्या पड़ेगा दो और एक तीन, तो यानी कि प्रोपेनल, क्या पड़ेगा प्रोपेनल, इस तरीके से पड़ेगा भाई, ठीक है। तो ऐसा करना है आपको। तो ये हो गया आपका कौन, एल्डिहाइड। लेकिन इसका स्ट्रक्चर बनाने के लिए भी दे सकते हैं आपको, जैसे मान लो इसका स्ट्रक्चर दे दिया तो कैसे बनाओगे, एच है ही, सी है ही, ओ को मैंने बताया ना डबल बॉन्ड ऊपर और ये एच बन गया। इस तरह इसका भी बना लो, इसका भी बना लो, क्या बनेगा भाई, भाई सी एच थ्री, तो भाई सी एच थ्री का मतलब इस तरीके से सी को तीन एच दे दो, फिर सी एच ओ, तो सी एच ओ का सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच, देखो बन गया ये इस तरीके से। इस तरीके से तीन वाले का भी बना सकते हैं आप, हाँ जी कितने, सी टू एच फाइव, तो दो सी है, पांच एच, पांच एच डिस्ट्रीब्यूट कर दो उसको, कर दिया। उसके बाद C H O, C double bond O और ये एच, इस तरीके से, ठीक है। तो प्रोपेनल का ये बन गया, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों कीटोन्स, क्या आता है कीटोन्स, ठीक। इसको आप लोग यानी जो इसका सफिक्स रखेंगे वो रखेंगे ओन्स, क्या रखेंगे, ओ सॉरी नॉन्स, ठीक है, नॉन रखेंगे, नॉन, ठीक है, एस रहने दो, नॉन, ठीक है, नॉन, ठीक। फॉर्मूला क्या होगा, आर सी ओ आर या R C double bond O R, ठीक है। ये आर कौन है, आर बच्चों हाइड्रोकार्बन है, आर कौन है, हाइड्रोकार्बन, आर कौन है, हाइड्रोकार्बन, ठीक है, आर है हाइड्रोकार्बन, ठीक। चलिए तो अब जरा इसको करेंगे भाई, इसको करेंगे आर कोई भी हाइड्रोकार्बन, और कीटोन्स की पहचान क्या है, या तो बीच में सीओ होगा या तो सी के ऊपर डबल बॉन्ड ओ होगा, ये है, ठीक है। तो देखो ऑक्सीजन के दो बॉन्ड हो रहे हैं, carbon के चार बॉन्ड हो रहे हैं, तो जैसे C S three C O C S three ऐसे भी लिख सकते हैं, C S three C O C S three ऐसे भी लिख सकते हैं, C S three C double bond O C S three ऐसे भी लिख सकते हैं। आप कहोगे सर इसको मिला के लिख दें सी टू एस सिक्स इस तरीके से लिख के, तो भाई पॉसिबल नहीं है। पता है क्यों? क्योंकि आप फिर याद ही नहीं कर पाओगे, ठीक है, आपको पहचान ही नहीं मिल पाएगी। तो कीटोन्स की पहचान ही यही है कि बीच में या तो सीओ होगा या तो सी के ऊपर डबल बॉन्ड होगा, ये कीटोन्स की पहचान है, ठीक है। चलिए, तो ऐसा कभी नहीं दिया जाएगा। तो नाम देंगे इसको एक दो तीन, तीन carbon है तो प्रोपेनॉन, क्या बन जाएगा, प्रोपेनॉन, इस तरीके से नॉन जोड़ना है। फिर और भी जोड़ सकते हैं C S three, C S three, C H two, C O, C S three, या C S three, C H two, C O, C S three, या ऐसे भी C S three, C H two, C double bond O, C S three, ऐसे भी कर सकते हैं। तो कितना आ गए, चार आ गए। तो चार आ गए तो नाम क्या पड़ेगा, एक दो तीन चार carbon है तो ब्यूटेनॉन, ब्यूटेनॉन। कोई दिक्कत? तो इस तरीके से बच्चों आपका कीटोन्स तक का टॉपिक खत्म हो गया है, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा और प्लस, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा, प्लस आपको नया टॉपिक यानी कि, अ, chemical properties of carbon compound ये भी शुरू करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, उतार लीजिए, ठीक है, काफी सारा करवाया है, आराम से बैठ के कीजिए इसको घर पे। चलिए रिवाइज करना आप।